मेरा नाम है अम्रेदला और आज का हमारा टॉपिक है मिटाप्लासिया तो चलिए स्टार्ट करते हैं मिटाप्लासिया जो होता है वो एक सेलूलर अडप्टेशन होता है और इसमें क्या होता है कि बेसिकली जब कोई बोडी के अंदर आपको एक्षिंग कर सकती है उसके थयता है स्टिमली तो जब क्या होता है कि कोई ऐब नॉर्म्य स्टिमवली बोडी के दर प्रोड्यूस होता है तो अड़ी वो आपको रिवर्सिवली जाते हैं किसी दूसरे एपिधिलियल और मिजनकाइमल सेल में इस चीज को हम कहते हैं मेटाप्लासिया मेटाप्लासिया जो होता है इसको अगर वह वह स्टुमलिस जिसकी वज़े से यह चेंज हुआ है वापस अपनी पोजिशन में आ जाता है या खुद में कनवर्ट हो जाता है अगर यह स्टुमलिस आपको बहुत लंबी टाइम तक पॉसिस्ट करता है तो चुकि मेटाप्लासिया आपके एपिथीलियल और मिजनकाइमल सेल्स में होते हैं तो जो एपिथीलियल होते हैं सेल्स होते हैं वह आपको कनवर्ट हो सकते हैं कैंसर में है।। तरह में किया है। में two singular type of metables смерach और दूसरा है Misenバイmataplasia मेत COBEN स pacl R A Metaplasia होरा से सब्सक्षाइब दूसरी चेंज ज। सबस्क्राइब पनी ते तो JUN www.ואל-LEMY less well specialized epithelium में तिक जो epithelial आपके convert हुए होते हैं वो चुकि less well specialized होते हैं और उनमें मुक्त कवरिंग नहीं होते हैं protective mucous covering तो उसकी वजह से उनमें infection होने की chances जो होते हैं वो बहुत जादा होते हैं आपके कौनसे type के epithelial cells जो होते हैं वो होए हैं आपके दो तरह के एपिथिलाल मेटप्लासिय होता है पहला है आपका श्क्राम्यरा स्ट्राइंव्थ होता है पहला है अगर कोई कुटिनिवस क्रोनिक इरिटेशन होmesi जो कि जिसका reason आपका mechanical हो सकता है कोई chemical हो सकता है या फिर किसी तरह का कोई infection हो सकता है तब इसमें जो squamous epithelial cells होते हैं वो 1-2 epithelial cell में convert होते हैं जैसे कि आपके जो बहुत जादा chain smoker होते हैं उनमें जो broncus होता है वो chain होजाता है ठीक है और urinary bladder और renal pelvis जिसमें की आपके transitional epithelium present होते हैं वो वहाँ पे होता है आपका यह squamous metablasia chronic infection और stones के cases में और जो prostate gland होता है वो जिसमें की simple karamnar epithelial present होता है वो change हो सकता है मतलब वहाँ पे squamous metablasia हो सकता है chronic prostatis और oestrogen therapy के duration में ठीक है second है आपका columnar metablasia तो यह आपके वह इस condition में क्या होता है कि जो columnar epithelium होता है वो transform हो जाता है जैसे कि आपके जो sero stratified ciliated columnar epithelium होते हैं chronic bronchitis में और bronchiotasis में वो convert हो जाते हैं मतलब वहाँ पे जो आपके columnar cells प्रेजन होते हैं वो convert हो जाते हैं दूसरे cells में ठीक फिर आपकी chronic gastric ulcer जब ठीक हो जाती है तो वहाँ जो आपके columnar cells प्रेजन होते हैं वो change हो जाते हैं intestinal metablasia हो जाता है वहाँ पे और barret oisophagus में आपका columnar metablasia होता है जहां पे जो normal squamous epithelium होते हैं वो columnar epithelium में convert हो जाते हैं second है आपका mesenchymal metablasia में जो होता है वो जो mesenchymal tissues होते हैं वो one form से second form में convert हो जाते हैं जैसे कि आपका oiseus metablasia oiseus metablasia में जो होता है वो basically होता है मतलब oiseus metablasia basically होता है आपका fibrous tissue cartilage और myxoid tissue में bone का formation होता है उसे कहते हैं तो इसके examples में है कि elder people में जो old age people होते हैं उनमें जो larynx और bronchi होता है उनका cartilage जो होता है वहां पे new bones का formation हो जाता है वैसे ही old age में आपके arterial walls भी होते हैं वहां भी changes हो जाते हैं यह था about आपका metablasia के बारे में अगर आपको मेरा यह video पसंद आए तो प्लीज इसे like और share करें और अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज इसे subscribe कर लें Thank you for watching